नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel zero F I R में। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप अपना माइक्रोसॉफ्ट डिवाइस ढूंढ सकते हैं अगर वो चोरी हो जाता है या आप कहीं पर रख देते हैं, या फिर किस तरह से आप किसी की लोकेशन देख सकते हैं माइक्रोसॉफ्ट डिवाइस की सहायता से। तो इसके लिए सबसे पहले आपको जाना होगा गूगल क्रोम में। गूगल क्रोम में आप टाइप कर सकते हैं माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट या फिर आउटलुक अकाउंट। जो आउटलुक अकाउंट है ये मेल एप्लीकेशन है माइक्रोसॉफ्ट की ही, तो दोनों एक ही जैसे काम करते हैं ये। तो मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट, ठीक है। जैसे ही मैं माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट टाइप करता हूँ तो इस तरह से लिंक आ जाएंगे मेरे सामने। तो ये सबसे पहला लिंक है माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट का साइन इन, तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा। यहाँ पर क्लिक करते ही ये मुझे ऑप्शन देगा, इस तरह से पूछेगा कि मैं साइन इन करना चाहता हूँ, तो मैं साइन इन पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैं साइन इन पर क्लिक करता हूँ तो मेरे से ये मेरा यूज़र आईडी और पासवर्ड पूछता है, लेकिन मैं ऑलरेडी जो है साइन इन किया हुआ है, तो इस तरह से मेरी आगे ओपन हो गई है ये विंडो। तो इसमें जो है ये देखिए मेरा डिवाइस यहाँ पर अगर आप देख रहे हैं डिवाइसेस लिखे हुए हैं, डिवाइसेस टू, ठीक है जी। तो इन पर मैं जैसे ही क्लिक करूँगा तो ये आगे एक इंटरफेस आ जाएगा। इसमें मेरे जितने भी डिवाइसेस हैं, दो डिवाइसेस ये बता रहा है, उनके बारे में इंफॉर्मेशन आ गई। यहाँ पर अगर आप देखेंगे लेफ़्ट साइड में ये एक तो ओवरव्यू बताया है, दूसरा है फाइंड माई डिवाइस. ओवरव्यू में बताया है कि मैं कौन कौन से डिवाइसेस यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है जी, और कौन से डिवाइस मैंने ऐड कर रखे हैं अपने माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट में। ये है एक मेरे पास डेस्कटॉप है एचपी का नोटबुक, और दूसरा है विंडोज़ फ़ोन है जो मेरे पास मोबाइल, ठीक है जी। ये दोनों बता रहा है। अब मुझे जो है फाइंड करना है डिवाइस, तो मैं फाइंड माई डिवाइस पर क्लिक करता हूँ। तो जैसे ही मैं फाइंड माई डिवाइस पर क्लिक करता हूँ तो ये देखिए ये मेरे डेस्कटॉप जो है इसकी लोकेशन बता रहा है, कहाँ की बता रहा है, ये यहाँ पर साइड में मैप में भी बता रहा है, और ये इसके नीचे डेट लिखी है उनतीस अक्टूबर 2019 को ये देखा गया गुजरात में दभोई में, और 19% बैटरी थी उस टाइम। और ये एसएच का नाम भी बताया, स्टेट हाईवे का 161 के पास ये दे, देखा गया है। तो इसको मैं देख सकता हूँ यहाँ पर एनलार्ज करके भी या छोटा करके भी देख सकता हूँ एग्जैक्टली कि ये लोकेशन है कहाँ पर है। मेरा ये जो डिवाइस था अगर गुम हो जाता है तो ये कहाँ पर, ये देखिए ये जो डॉट है ये बता रहा है। इसको आप बड़ा करके और नज़दीक से देख सकते हैं और ये काफ़ी एग्जैक्ट लोकेशन बताता है, ठीक है जी। इसी तरह से मैं अपने विंडोज़ जो फ़ोन है उसकी भी लोकेशन देख सकता हूँ, लेकिन जो ये मेरा विंडोज़ फ़ोन है काफ़ी टाइम से बंद है, ठीक है जी। इसकी लोकेशन ये नहीं बता रहा है, ये इसको ट्रेस नहीं कर रहा है। तो इस तरह से मैं अपने डिवाइसेस को क्या है लॉक भी कर सकता हूँ, इरेज भी कर सकता हूँ, रिंग करना चाहूँ तो रिंग भी कर सकता हूँ अगर मैंने कहीं पर अपना मोबाइल रख दिया हो विंडोज़ का। तो ये आपने देखा कि किस तरह से मैं अपना माइक्रोसॉफ्ट का जो है डिवाइस है, अपना लैपटॉप है, उसे ढूंढ सकता हूँ। लेकिन इसके लिए जो एक शर्त है वो यह है कि मेरा जो अकाउंट बना हुआ होना चाहिए माइक्रोसॉफ्ट में और मेरे पास जेन्युइन जो है विंडो होनी चाहिए इंस्टॉल की हुई। अगर जेन्युइन नहीं है विंडोज़ तो मैं अपना जो है डिवाइस रजिस्टर नहीं कर पाऊँगा माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट में और ना ही मैं अपना ढूंढ पाऊँगा उस डिवाइस को इस तरीके से। हालाँकि और कुछ तरीके हम इस्तेमाल कर सकते हैं अपने डिवाइस को ढूँढने के लिए, जैसे जीमेल की सहायता से मैं ढूंढ सकता हूँ या फेसबुक की सहायता से। इसी तरह से और भी कई तरीके हैं जिन्हें मैं आने वाले वीडियोस में बताने जा रहा हूँ। तो उम्मीद है आपको आज की यह जानकारी पसंद आई होगी। इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel zero F I R को। और अगर आपका भी कोई प्रश्न हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या ईमेल भी कर सकते हैं। धन्यवाद।